पर जयराम जी, आप मानेंगे कि सीबीआई की जो दूसरी चार्जशीट आई उसमें Amit Shah पर कोई केस हुआ नहीं?
नहीं, मैं देखिए एक
अगर कुछ बनता तो हो जाता केस।
नहीं देखिए मैं भाषण नहीं देना चाहता हूँ और जो सवाल आए हैं लोगों से उसका जवाब मैंने दिया है। अगर और किसी को सवाल है मैं जवाब देने के लिए तैयार हूँ। पर Gujarat में भी इन्होंने CAG की बात की करके, ठीक है, CAG CAG की कई नहीं, पहले पांच मिनट भाषण में इन्होंने कहा था कि CAG की ओर से कई report आए हैं हमारे भ्रष्टाचार के बारे में।
नहीं, ये अभी इशरत जहान और स्नूपगेट की बात कर
Gujarat सरकार में भी CAG की कई report आए हैं, वही CAG की report है, वो वो स्टेट अकाउंटेंट जनरल की ओर से रिपोर्टें आई हैं, Gujarat स्टेट पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन पर report आए हैं। वो सब जब उनके यहाँ से report आता है वो गलत है, उन पर कोई कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। पर यहाँ यूपीए सरकार के खिलाफ अगर कोई CAG की report आती है तो भाई ये तो बिल्कुल इसके अलावा और कोई सत्य नहीं हो सकता। तो ये डबल स्टैंडर्ड नहीं होने चाहिए।
नहीं, पर अभी
देखिए जयराम जी, आप आप भारत सरकार में मंत्री है, आपको मालूम है कि कोई सरकार कोर्ट को नहीं रोक सकती कार्यवाही करने से।
अगर एक CAG report, अगर सुनिए ना सुनिए ना मैं मैं आपको बता दूं, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तो आप कार्रवाई कीजिए, तो आप कार्रवाई कीजिए।
अगर भारतीय जनता पार्टी की मोदी सरकार ने मो, मोदी सरकार ने कुछ भी गलत किया होता तो आपकी एन जी ओ की ब्रिगेड हमारे पीछे पड़ जाती, सर्वोच्च अदालत तक आ जाती और Congress के मैनेजर भी इसके पीछे लग जाते।
हाँ हाँ, Gujarat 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 आपने तो एन जी ओ ब्रिगेड को तो भगा दिया है Gujarat से, उनको तो आप एंटर भी नहीं करने देते हैं।
नहीं पर सीबीआई के डायरेक्टर ने बयान दिया,
नहीं नहीं
Gujarat बाहर के भी काम कर रहे हैं।
सीबीआई के डायरेक्टर ने बयान दिया कि Congress को अच्छा लगता अगर Amit Shah का नाम आ जाता चार्जशीट में।
नहीं, उन्होंने उस उस बयान का खंडन भी किया है।
नहीं, पर जिस अखबार ने छापा,
मैं सीबीआई डायरेक्टर के बयान पर कुछ कहना नहीं चाहता हूं, पर उन्होंने फौरन उस report का खंडन किया है। उन्होंने कहा है मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा था।
पर हकीकत यह है कि चार्जशीट में Amit Shah का नाम नहीं है।
देखिए सीबीआई के मामले में मैं नहीं जानता हूं, पर इनका आरोप है कि C B I Congress bureau of investigation है, पर यह तो अभी साबित हो गया ना कि C B I central bureau of investigation है, कि इनका नाम चार्जशीट में नहीं है। ये लोग उम्मीद कर रहे थे कि इनका नाम चार्जशीट में हो, कि तब हम जनता के सामने जाकर कहें कि देखिए सीबीआई Congress का एक संस्था है, पर सीबीआई में इनका नाम नहीं है,
जयराम जी, जयराम जी एक मिनट, आपने जो कहा है देश के देश की नहीं नहीं मैं हस्तक्षेप नहीं कर रहा हूं, आपकी बात का जवाब दे रहा हूं।
हमने हस्तक्षेप नहीं किया है।
देश की जन, जनता के सामने स्पष्टता रहनी चाहिए। सीबीआई ने चार्जशीट न कर कर कोई बड़े बहुत बड़ा एहसान मुझ पर नहीं किया है। चार्जशीट न करने का कारण अब मैं बताता हूं। सीबीआई की पहली चार्जशीट के खिलाफ क्वॉशिंग पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में हुई है और उसमें पैरा वाइज रिमार्क्स मांगे गए हैं। आज तक सीबीआई ने इसका जवाब सर्वोच्च अदालत के सामने दायर नहीं किया है और वो जवाब दायर करने के बाद मेरा नाम डालने की कोई गुंजाइश ही नहीं थी, ना हिम्मत।
जो आवाज है टेप रिकॉर्डर में वो किसकी है, जो पुलिस वाले से बातचीत हो रही है?
देखिए, मैं आपको मैंने फिर से बता दिया आपको कि जब जांच आयोग मुझे बुलाएगा सब बातों को मैं जांच आयोग के सामने रखूंगा। हमने इतनी मर्यादा कम से कम रखनी चाहिए कि जुडिशियल कमीशन को अपना काम करने देना चाहिए और जुडिशियल कमीशन जिस विषय पर काम कर रहा है उसको पब्लिक डिबेट का मुद्दा नहीं बनाना।